आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, question is A, B, C, D, E, F, G and H are sitting around the circular table facing the center अब हमें यहां पर अभी तक question में क्या के बहना है कि A, B, C, D, E, F, G, H जो हैं एक circular table पर बहुत हैं तो सबसे पहले हम count करेंगे कितने members हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 members हैं ओके तो यहां पर हम एक circular table consider कर लेते हैं तो यह हमारा circular table हो गया अब हमें इस पर 8 members को बिठाना है तो positions consider कर लेते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ओके और यह center को face कर रहे हैं आगे हमें क्या given है that is A sits third to the left of C and second to the right of E अब A जो है वो कहां बैटेगा third to the left of C तो हमें क्या करना है कहीं पर भी C को consider कर लेना है चिक हैं तो जैसे हमने C को यहां पर ले लिया तो A जो है इसके third lift पर बैटेगा तो C जो है हमारा इधर face कर रहे that means यह इसका right यह इसका lift तो first, second, third तो यानि third lift यहां पर होगा तो यहां पर कौन बैटेगा A बैटेगा ठीक है and second to the right of E और किसके second right पर E के तो यहां पर जो person है वो इसके यह right पर होगा ठीक है तो यानि कि E को कहां बैटना होगा यहां बैटना होगा तभी तो इसके second right पर A होगा ठीक है आगे क्या given है हमें B sits second to the right of D who is not an immediate neighbor of E अब यहां पर हमें क्या given है कि B जो है वो कहां बैटेगा not an immediate neighbor of E जो कि E का immediate neighbor नहीं हो सकता यानि कौन नहीं हो सकता D नहीं हो सकता तो यानि कि इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो D है वो इस position पर नहीं आ सकता और इस position पर नहीं आ सकता ठीक है तो positions कौन सी बची हमारे पास यह positions बची अब हमें साथ ही ये भी बोला कि है कि B sits second to the right of D अगर हमने D को यहां पर बिठाया है तो इसका second right तो अब D इधर face कर रहा है तो इसका right इधर होगा यह इसका right होगा तो first second तो यहां पर तो C बैट है तो यहां पर तो नहीं बैट सकता तो D का position ही possible नहीं है तो यानि D का position क्या possible है D को अगर हम यहां पर consider करें तो इसका right यह होगा तो first second second right पर कौन बैठेगा भी बैठेगा तो यानि D का सिर्फ यही position जो है possible है ओके आगे क्या given है H is second to the left of F H जो है वो F के second left पर बैठेगा and G is not an immediate neighbor of D और G जो है वो D का immediate neighbor नहीं होगा तो यानि G जो है हमारा यहां पर possible नहीं है ठीक है इन positions पर G possible नहीं है तो G के लिए हमारी यह दो positions होई अब हमें क्या कहा जा रहा है कि H is second to the left of F H जो है F के second left पर बैठेगा ठीक है अगर हम किसी member को यहाँ पर consider करते हैं for example हमने F को यहाँ पर consider करा तो यह इसका right यह इसका left तो second left पर कौन बैठेगा H बैठेगा ठीक है तो first second यहाँ पर H आ गया तो G को यहाँ बैठना पड़ेगा यानि कि यह position जो है possible नहीं है F यहाँ नहीं बैठ सकता तो F को कहाँ बैठना होगा F अगर हमारा यहाँ पर बैठता है तो यानि कि इसका left यह है तो यानि H हमारा इधर बैठेगा और F यहाँ होगा H इसके second left पर और G का position कहाँ जाएगा यहाँ जाएगा सो यह अब हमारा sitting arrangement सारी conditions के साथ complete हो गया सो अब हम अपने questions की और proceed करते है और इन conditions को remove कर देता है ओके So the question is who sits between E and A की E और A के बीच में कौन बैठेगा ठीक है तो E का है हमारा E हमारा यहाँ पर है A हमारा यहाँ पर है इन दोनों के बीच में कान है H है That means option कान से correct होगा हमारा तो किसी भी option में H अभिलेबल ही नहीं है That means option E will be the right answer That is none of these Okay Thank you क्लासिक से दुएल से लेके NEED IIT जेही मेंस और अडवांस के लेवल कक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंस का भर हो सा आज राउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीज़ें अपने डाउट्स 84444 पर